अलो वीवर्ज, असलाम उलेकुम, आज की वीडियो में हम इंग्लिश से जुड़े कुछ सेंटेंसिस को, कुछ फिकरात को समझेंगे कि उर्दू में इनका क्या मतलब है और इंग्लिश में किस तरह से हम इनको प्रोनाउंस कर सकते हैं, बोल सकते हैं, आईए देखते हैं इस वीडियो में तुम तो महंगाई की तरहां पीछे ही पाड़ गए हो पहला वर्ड क्या है, तुम तो महंगाई की तरहां पीछे ही पाड़ गए हो, ठीक है, इसकी इंग्लिश क्या होगी यू आर, यू आर, आफ्टर मी, तुम मेरे पीछे पाड़ गए हो, पीछे की इंग्लिश, आफ्टर मी लाइक इंफलेशन ऐसे पीछे पाड़ गए हो, किस तरह से महंगाई, महंगाई की इंग्लिश क्या होगी, इंफलेशन तुम किसी काम के नहीं, इसकी इंग्लिश क्या होगी तुम यानि यू, आर काम के नहीं, ओफ नो यू, यू, आर ओफ नो यू, अब आप देखें, हर बंदे को अपनी फिकर करनी चाहिए, इसकी इंग्लिश क्या होगी आम लिखते हैं यहाँ पर, एवरी मैन, हर बंदे को, यानि के एवरी मैन मैं अपनी मर्जी का मालिक हूँ I am my own man नेक्स आप देखें, तुमने मेरे मूँ की बात चीन ली चीन ली, you took, you took the, बात यानि के वर्ड, ओफ, या मै, you took the वर्ड, तुमने मेरे मूँ की बिलकु यानि के एग्जेक्ट बात चीन ली, तो you took the वर्ड, राइट, र, आई, जी, एच्टी, राइट, राइट, फ्रॉम, माइ, माउट, पांच सेंटेंसेज हैं, जो कि आपने आज की वीडियो में देखे, आप देख रहे हैं अपना फेवर्ट चैनल, स्टडी विद खोला, चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलेगा, मिलते हैं यह वीडि पिस,